हेलो बच्चों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो आपके समक्ष टॉपिक प्रस्तुत हुआ है, कई मानने में काफ़ी महत्वपूर्ण है हर एक एग्जाम व्यू से। ठीक है, इसमें हम हर एक बात पे विस्तार पर चर्चा करेंगे और वो सारे जो है पहलू पर विचार करेंगे जो अब तक अछूता था। तो चलिए देखते हैं हमारा आज टॉपिक क्या है।
कि राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम 2005 की मुख्य विशेषता क्या है? देखिए, ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन इसलिए बनता है क्योंकि ये पर पर्सन को जो है यहाँ पर जॉब देने की गारंटी एक्ट के अंतर्गत है कि राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम 2005 की विशेषताओं पे हमने प्रकाश डालनी है। तो देखा जाए तो राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम 2005 की मुख्य विशेषता कुछ इस प्रकार था। पहली बात तो यहाँ यही आता है कि अधिनियम प्रत्येक ग्रामीण परिवार को हर साल 100 दिन के रोजगार का आश्वासन देता है। यानी इस गारंटी के अंतर्गत, ये अधिनियम के अंतर्गत सरकार जो है ये गारंटी देता है, आश्वासन देता है कि प्रत्येक ग्रामीण परिवार को हर साल कम से कम 100 दिन के रोजगार जरूर दी जाएगी। 100 दिन की रोजगार। और देखा जाए तो इसमें एक तिहाई नौकरियां महिलाओं के लिए आरक्षित थी। ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण बात है कि एक तिहाई करीबन तिरपन प्रतिशत जो नौकरियां इसमें आरक्षित की गई थी महिलाओं के लिए की गई थी। इसका उद्देश्य सूखे वनों की कटाई, मिट्टी के कटाव के का, कारण को संबोधित करने के लिए सतत विकास भी था। यानी देखा जाए तो इसमें वन रोपण के अंतर्गत बहुत से काम किए गए थे और सूखे वनों की कटाई, मिट्टी कटाव के अंतर्गत सतत विकास के ऊपर इस पर ध्यान दिया गया था। अगर हम इसमें देखें तो अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति और महिलाओं की हिस्सेदारी क्रमशः तेईस प्रतिशत, सतारह प्रतिशत और तिरपन प्रतिशत थी। तो आप समझ सकते हो कि इसमें अनुसूचित जाति के लिए यानी एसटी के लिए था तेईस प्रतिशत और अनुसूचित जनजाति यानी एससी के लिए था सतारह प्रतिशत की आरक्षण प्रदान की गई थी और महिलाओं की हिस्सेदारी जो थी तिरपन प्रतिशत था। अगर देखिए तेईस और सतारह को प्लस कीजिएगा तो कितना आता है, चालीस प्रतिशत और तिरपन प्रतिशत जो थी महिलाओं के लिए। तो जनरल कैटेगरी के लिए कितना रह गया? जनरल कैटेगरी के लिए सिर्फ सात प्रतिशत रह गया।
अब देखिए क्या हो रहा है, हम आधुनिक युग में है कि हम पिछड़े देशों में गिने जाते हैं। सात प्रतिशत जो है सिर्फ जनरल कैटेगरी के लिए इसमें आरक्षित रखा गया। क्यों? जनरल कैटेगरी के लोग बहुत ही अमीर होते हैं, करोड़पति होते हैं। सरकार की नीतियाँ देखा जाए तो हर जगह जो है मुंह खा रही होती है, हर जगह फेल हो रही होती है, क्योंकि इनकी नीतियाँ ही महान हैं। आज देखा जाए तो S C S T quota के लोग जो होते हैं सभी जगह अपना दबदबा बना रखे हैं, लेकिन जनरल कैटेगरी के जो बच्चे हैं आज या तो फांसी लगा रहे हैं या कहते हैं रो रो के अपनी ज़िंदगी व्यतीत कर रहे हैं या कहीं रेहड़ी लगा रहे होते हैं। कारण क्या है? सरकार की बेरुखी। सरकार को एक बात समझना चाहिए कि ये आधुनिक युग है, यहाँ पर S C S T quota का कोई मान्यता नहीं है। यहाँ पर बच्चों की मान्यता होना चाहिए, बच्चों की टैलेंट की मान्यता होना चाहिए। मैं एक आपको सच्चाई बता रहा हूँ, किसी बच्चों को अगर मान लीजिए वो जनरल कैटेगरी का है, वो पढ़ने में ठीक ठाक है, अच्छा है और कुछ अच्छा कोर्स करना चाहिए, मान लीजिए मेडिकल ही करना चाहता है, तो उसको कभी एडमिशन नहीं मिलेगी, क्योंकि ना तो उसके पास पैसा है और ना ही कोई कोटा है उसके पास। वो जनरल कैटेगरी का है, वो दिन रात का मेहनत करके अच्छा डॉक्टर बन सकता था, लेकिन सरकार की नीतियों के कारण उन बच्चों को पोस्ट मिल गया जिनको इसमें कोई इंटरेस्ट नहीं था। और आपको क्या लगता है कि जो बच्चों का इंटरेस्ट नहीं है, अगर वो एक बार एडमिशन करा लेंगे तो क्या पास नहीं होंगे? आप सभी कॉलेज के निरीक्षण कर लीजिए, परीक्षण कर लीजिए, बच्चे लगे रहते हैं, एक साल में नहीं होगा, दो साल में, तीन साल, चार साल, दस साल में तो होगा ही होगा। कंपार्टमेंट आ जाती है, लोग पेपर देते रहते हैं, उधर लोगों को मारते रहते हैं दवाई दे दे के। और ये सच्चाई है, ये आज की हकीकत है। और ये कहीं ना कहीं इन सब जो आरक्षण जो दी जा रही है ना, उसका सबसे बड़ा परिणाम है। आज हमें पता है कि आज सभी माता-पिता बहुत समझदार हो गए हैं, चाहे गरीब हो चाहे अमीर हो, सब बच्चों को अपना अच्छा एजुकेशन देना चाहते हैं। लेकिन मेरा विश्वास है कि जो S C S T quota, ये जो ये कोटाओं की जो बातें दी जा रही है वो गलत है। महिलाएं भी आज सशक्त हो चुकी है। हम महिलाओं को कोटा देके क्या दिखाना चाहते हैं कि महिलाएं कमज़ोर होती है, लाचार होती है, उनके पास कोई क्षमता नहीं होता, इसलिए हम उनको कोटा में डाल दिए। महिलाएं खुद सशक्त हैं, वो खुद काम करना जानती है, खुद ही मेहनत करना जानती है और पढ़ने में सबसे अव्वल है। उनको इसे कोटा की आवश्यकता नहीं है, उनको प्रोत्साहन की आवश्यकता है। आगे देखें तो इसके तहत औसतन वेतन जो था 2006 से 2007 में पैंसठ रुपये से बढ़ाकर 2013-14 में एक सौ बत्तीस रुपया हो गया। यानी देखा जाए तो इसके तहत जो है औसत वेतन जो थी पहले 2006 से 7 में पैंसठ प्रतिशत ही था, जो बढ़कर 2013-14 में एक सौ बत्तीस रुपया हो गया। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात थी। और इस योजना से चार दशमलव अठहत्तर करोड़ परिवारों को 220 करोड़ मानव दिवस का रोजगार उपलब्ध कराया गया। कहते हैं ये योजनाएँ काफ़ी महत्वपूर्ण थी, जिसमें सरकार की बहुत वाहवाही हुई, क्योंकि इसमें चार दशमलव अठहत्तर करोड़ परिवारों को 220 करोड़ मानव दिवस का रोजगार उपलब्ध कराया गया। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात थी। कहते हैं मार्च 2018 में राज्य भर में अकुशल मैनुअल श्रमिक के लिए मजदूर दर के फिर से संशोधन किया गया। तो देखा जाए तो भारत में संशोधन होने की सिलसिला कभी कमती नहीं है, हमेशा होती रहती है संशोधन। लेकिन ये संशोधन सिर्फ किताबी बातें होती है, ज़मीनी हकीकत यहाँ दूर दूर तक नज़र नहीं आता। तो यहाँ पर देखा जाए तो मार्च 2018 में राज्य भर में अकुशल मैनुअल श्रमिकों के लिए मजदूर दर को फिर से संशोधित किया गया और बढ़ाया भी गया। विभिन्न राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के लिए मजदूर दरों की सीमा दो सौ इक्यासी रुपया प्रतिदिन और हरियाणा में श्रमिकों के लिए रखी गई। यानी देखा जाए तो हरियाणा के श्रमिकों के लिए दो सौ इक्यासी रुपया प्रतिदिन वेतन रखी गई। वहीं देखा जाए तो बिहार और झारखंड में श्रमिकों के लिए एक सौ अड़सठ रुपया प्रतिदिन रखा गया। कहते हैं ये आंकड़े इतने छोटे हैं कि एक अलग सा ही हमें एहसास होती है, क्योंकि दो सौ इक्यासी रुपया और एक सौ अड़सठ रुपया, कहते हैं ये तो आज स्कूल जाने वाले बच्चों के जेब खर्च से भी कम है। तो सरकार आज इन आंकड़ों से जो है पूरा विश्व को जीतना चाहती है। मैं तो एक ही बात कहता हूँ हमेशा कि पहले अपने घर को देखो, फिर दूसरे घर में झांको। भारत को पहले इन सब बातों से अपने आप को ऊपर उठाना है। दिखावा जीवन करने वाले कभी कामयाब नहीं होते हैं। और एक कहावत तो आपको पता ही होगा कि जितनी चादर हो उतनी ही पैर पसारो। चादर से अगर बाहर पैर करोगे तो ये आपके लिए सही भी नहीं रहता है। लेकिन शायद ये बात हमारे देश की सरकार को समझाना संभव नहीं है, क्योंकि वो लोग स्वयं ही समझदार हैं। तो इसी के साथ हमारा ये क्वेश्चन खत्म हो जाता है, जो काफ़ी महत्वपूर्ण था। अगला क्वेश्चन और भी महत्वपूर्ण है, तो आप बने रहे Tripan study centre के साथ। जितना हो सके शेयर कीजिए, जितना हो सके दूसरे बच्चों को पहुंचाने में Tripan study centre की मदद कीजिए। ये सब आपके लिए ही महत्वपूर्ण होगा, क्योंकि आप जितना शेयर कीजिएगा उतना Tripan सेंटर आगे जाएगा और Tripan study centre का मनोबल आगे बढ़ेगा, तो आपके लिए हर वीडियो यहाँ पर उपलब्ध होगा। तो आप अपना कार्य कीजिए, Tripan study centre अपना कार्य करेगा। हम दोनों अगर मिल के कार्य करेंगे तो आपका भी फायदा होगा और Tripan study centre को भी फायदा होगा, क्योंकि Tripan study centre का एक ही लक्ष्य है कि हर बच्चे तक पहुंचना है और हमारे देश को आगे बढ़ाना है और देश को जो है सुचारू रूप से ले जाना है। क्योंकि आप समझदार हो गए तो हमारा देश ऑटोमेटिक जो है महान बन जाएगा। तो हमारा उद्देश्य एक ही है, हम दोनों साथ चलेंगे, यही हमारा संकल्प है। अगर पहली बार मेरे चैनल पे आओ, पहली बार वीडियो देख रहे हो, समझ में आ रहा है, अच्छा लगा रहा है, तो जनरल से बात दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब कीजिएगा तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण होगा, क्योंकि यहाँ पर एट्थ से लेकर एम ए तक के बच्चों के लिए सारे वीडियो उपलब्ध हैं। और नहीं भी हैं तो उसका कमेंट करके आप मुझे बता सकते हो, कमेंट करोगे तो उसका भी वीडियो बनता रहेगा। तो जनरल सी बात है, आपके लिए Tripan study centre हमेशा हाजिर रहता है। ये सोचिए नहीं, विचार ना कीजिए, अभी Tripan study centre को सब्सक्राइब करके अपने मोबाइल में सेव कीजिए।